इतिहास में पहली बार तेल की कीमात एक डॉलर से भी कम हो गई है एक बैरल तेल की कीमात एक डॉलर से कम हो गई है यानि 169 लीटर कच्चे तेल की कीमात एक डॉलर से कम हो गई है यानि तेल बोतल बंद पानी से भी सस्ता हो गया है तेल बाजार में हाहाकार मचा हुआ है अमेरिका और कनडा में तेल उत्पादन बंद हो रहा है ओपेक को भी कुएं बंद करने पड़ सकते हैं क्योंकि कच्चे तेल के स्टोरेज की कमी पड़ रही है अंतर राष्टी बाजार में जो रेट है उसके हिसाब से देश में अधिक तम 3-4 रुपए लीटर पेट्रोल और डीजल होने चाहिए लेकिन सरकार ऐसा नहीं करेगी क्योंकि प्रो पिपल सरकार ही ऐसा निर्णाय ले सकती है 2013 में जब कथित 70 साल वाली सरकार सत्ता में थी तब प्रति बैरल कच्चे तेल की कीमते 125 डॉलर के आसपास थी हमारे यहां पेट्रोल की कीमत 76 रुपए और डीजल की कीमत 66 रुपए थी और आज एक डॉलर प्रति बैरल से भी कम कीमत होने के बाजूद पेट्रोल 70 रुपए और डीजल 62 रुपए में बिक रहा है राश्ट प्रेमी चुप हैं क्योंकि महंगा खरीदना वो शौक बन गया है लोग अपनी जेब नहीं देख रहे हैं दोसरों का धर्म खोजने में मस्त और व्यस्त हैं आप इस साधारन गडित से ही सरकारों की प्राश्मिक्ताओं का अंतर समझ सकते हैं अभी हमारे पास तेल स्टोरेज की छमता नहीं है अन्ता भविष्य में बहुत अधिक फायदा होता चीन ने इस दिसा में बहुत पहले ही कारे शुरू कर दिया था चीन बड़े स्केल पर तेल का भंडारन कर रहा है किसी भी आपदा और युद्धजय से हालात में ये बहुत जरूरी होता है ये नेतरुत की दूरदर्शिता को दिखाता है